डक्टर साब, मुझे एक साल से एड्स की बीमारी है मेरी बीमारी कम हुई या नहीं? कैसे मालूम होगा? एड्स की बीमारी आने के बाद, गोली खाने से, एया टी, एंटी रिट्रोवेल थरपी लेने से, उनकी बीमारी बहुत ठीक हो जाएगी, बहुत अच्छा बन जाएगी, तवित कूप अच्छी बन जाएगी, जो बिगडी हुई तेपते बीत अच्छा बन जाएगा एक साल में ही, कई एड्स की बीमारी वाले, छे महीनों में ठीक हो जाएगी, उनका दो वाइरल लोड, 30 लाक हो, लेकिन एड्स की दवा लेने से, एक साल में ही, बहुत अच्छे बन जाएगी, देश समझे हैं? अब से मैं दवा लेकि जूरते हमें पिटीक बन गया, मुझे कोई भी नहीं, बीमारी नहीं, खांस ही नहीं, कमजोरी नहीं, सब कुछ का लेता हूँ, बंद करना चाहते हैं, नहीं, हमेशा कह रिये, खाना दवा तो लेते ही रहना है, लेकिन ये बीमारी कम हुई आएगी नहीं, येश की बीमारी कंट्रों में आया नहीं, कैसे समझेंगे, उनको CD4 कौंट करना है, CD4 टेस्ट करने से, जो इसके पहले, जो CD4 जब उनकी बीमारी बहुत अधिक है, सब तो CD4 कौंट बहुत दाउन, लो होता है, लेकिन बीमारी ठीक हो जाती है, बराबर, तब क्या CD4 कौंट बढ़ेगा, बहुत बढ़ेगा, वैसे ही, दबा लेने के पहले, वाइरल लोड बहुत अधिक होता है, दबा लेने के पहले, बहुत अधिक होता है, लेकिन दबा लेने से, एक साल में ही दे वाइरल लोड जो लाखों में रहने वाइरल लोड अन्डिक्टिबल लिए इस प्रकार हम समझें बीमारी हमारे कांट्रोल में आया नहीं क्या आई तो तो बराबर तो बंद मत करना येड्स की दवा को बंद मत करना बहुत हो लेते ही रहना कभी भी लाइफ लॉंग क्योंकि अब तक येड्स की बीमारी को क्यूर करने वाली कोई भी दवा नहीं है के वल कंट्रोल पूरा-पूरा कंट्रोल करने के लिए ही मुझाए वो दवा लेना बंद कर दो तो फिर इसे जो साइन्स स्यंटोस होते हैं संप्स हो भी बाज आज रहेंगे इसे लेकिन हम कैसे अब समझेंगे केवल सीडी फॉर कौंट और वाइरल लुड उस करके वह प्र टेश्च करके बुसके दो और हम समझे कैसा है उसके स्थीतिक ऐसे हैं वह कंट्रोल मे ही है नहीं कंट प्लीज दाउनलौड समरम मल्टी चैनल अब और वाइवारे चैनल अब कुछ वीडियों के लिए क्रुपया हमारे चानल को सब्सक्रेब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशन पर दबाईए